हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज के इस वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ skin care mistakes every day जो हम करते हैं, beginners हैं तो करते हैं, और जब हमें वो विजिबल रिजल्ट्स दिखाई देते हैं तब ध्यान आता है कि हमारी स्किन को नुकसान पहुँच रहा है और उसके बाद हम ट्रीटमेंट्स की ओर चले जाते हैं। सो इट्स बेटर कि हमें ट्रीटमेंट्स तक ना जाना पड़े, इसलिए आप पहले ही कुछ बातों का ध्यान रखें। सो वो बातें कौन सी है ये आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगी। सो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली मिस्टेक है अपने फेस पे सोप यूज़ करना। टेलीविज़न पे ऐड देखकर they are mild, they are very comfortable, skin को ग्लो ले आते हैं, बहुत अच्छा दिखाई देता है, ये सारी चीज़ें सुनकर हम फेस पे सोप यूज़ करना शुरू कर देते हैं, जो कि हमारे स्किन के लिए, हमारे फेस के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक है। हमारे फेस के पीएच लेवल को वो हर्ट करता है। हमारी स्किन जो होती है फेस की वो काफ़ी डेलिकेट होती है, हमारे बॉडी पार्ट्स के कंपैरिजन में काफ़ी पतली होती है, काफ़ी सेंसिटिव होती है। तो अगर आप सोप वाली चीज़ें इनमें यूज़ करेंगे तो वो आपके लिए बिल्कुल भी बेनिफिशियल नहीं है। आपको फेस वॉश यूज़ करना चाहिए एंड फेस वॉश भी वो जो सोप फ्री हो। कुछ कुछ फेस वॉशेस में भी सोप यूज़ किया जाता है इंग्रेडिएंट्स में, तो आपको soap free face washes, face cleansers use करने चाहिए अपने फेस के पीएच बैलेंस को मेंटेन करने के लिए, स्किन की हाइड्रेशन को मेंटेन करने के लिए, स्किन की क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए। So this is our first mistake, कभी भी फेस पे सोप यूज़ नहीं करना है। सेकेंड मिस्टेक, हम टोनर लगाना स्किप कर देते हैं। कुछ ऑयली स्किन गर्ल्स होती हैं जो ये सोचती हैं कि सिर्फ फेस वॉश कर लिया तो बहुत है। नहीं, आपकी स्किन ऑयली है तब भी आपको completely C T M routine follow करना है, क्लिनजिंग, टोनिंग एंड मॉइस्चराइजिंग। अगर आप टोनर एफर्ट नहीं कर सकते हैं देन आइस क्यूब स्क्रब कर लीजिए, या फिर आप घर पर कुछ टोनर बना सकते हैं, या फिर एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं एज अ टोनर, या फिर आप गुलाब जल यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शंस हैं, बट फेस टोनर आपको ज़रूर यूज़ करना है फेस वॉश करने के बाद। थर्ड मिस्टेक्स जो हम करते हैं और मैंने भी किया है वो है मॉइस्चराइज़र्स स्किप करना समर्स में। जब गर्मियाँ होती है, चिपचिपी वाली गर्मी होती है, तब हम मॉइस्चराइज़र लगाना बंद कर देते हैं या कौन लगाएगा ऐसे थॉट्स हमारे मन में आते हैं, बट नहीं, आपको मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाना है। आप अपनी स्किन टाइप के हिसाब से लीजिए, oil free, oil based, creamy, cream free वगैरह वगैरह।
बट आप मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाइए। अगर आपको बहुत ज़्यादा पसीना आता है, बहुत ज़्यादा चिपचिपी फीलिंग होती है, देन आप सिर्फ एलोवेरा जेल लगा सकते हैं या सिर्फ जेल बेस्ड क्रीम लगा सकते हैं, like orange gel, rose gel, बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है मार्केट में। सो आप ऐसी चीज़ें लगा सकते हैं या फिर कूलिंग वाली, मिंट वाली चीज़ें लगा सकते हैं, बट मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाइए, वो आपको स्किप नहीं करना है। फोर्थ मिस्टेक जो हम करते हैं, मैं भी करती हूँ, अभी भी करती हूँ और बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है यूट्यूब पे वीडियो बनाते वक्त, बहुत लोग स्पेशली आजकल, वो ये है कि हम जो product होता है उसका जो पैकिंग होती है उसे डायरेक्टली अपनी स्किन पे ऐसे टच करते हैं। आपने देखा होगा सीरम अप्लाई करते हैं डायरेक्टली हम यहाँ ड्रॉप करते हैं, प्राइमर अप्लाई करते हैं डायरेक्टली यहाँ टच करते हैं। तो ये जो होता है बिल्कुल अनहाइजीनिक है। ट्राई करना है कि हम जो भी product है वो अपने हाथों पे ले लें, फिंगर्स पे ले लें और उसके बाद अपने चेहरे पे स्प्रेड करें। डायरेक्टली पैकेजिंग जो है, डायरेक्टली पैक है, उसे अपने स्किन से टच ना करवाएं ताकि वो हाइजीन मेंटेन रहे। स्पेशली आजकल जो हमें हाइजीन मेंटेन करके रखना है इसलिए सो ये बातें हमें ध्यान में रखनी है। इवन अगर हम लिप बाम यूज़ करते हैं तो भी लिप बाम जो है आजकल स्टिक फार्मूला में मिलते हैं, यानी कि लिपस्टिक जैसा मिलता है, तो हम डायरेक्टली उसे ऐसे अप्लाई कर लेते हैं। अगर आप हाइजीन मेंटेन करना चाहते हैं या फिर आप ऐसे पर्सन हैं जो लिप बाम कभी-कभी यूज़ करते हैं तो आपके लिप बाम्स जो है बहुत लॉन्ग लास्टिंग हो जाते हैं, इसलिए आप सिर्फ अपने फिंगर से लिप बाम लीजिए एंड देन अपने लिप्स पे अप्लाई कीजिए। अगर आप रोज़ यूज़ करते हैं, दिन में कई बार यूज़ करते हैं तो वो जल्दी ख़त्म हो जाएगा, तो उसकी टेंशन नहीं है, आप उसे डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। बट कभी-कभी यूज़ करते हैं देन आपको डेफिनेटली लिप बाम्स उंगलियों में लेनी है एंड देन अपने लिप्स पे स्प्रेड करना है, हाइजीन मेंटेन करके रखना है। नेक्स्ट मिस्टेक इज़ हम सोने से पहले अपना फेस क्लीन नहीं करते। आलसी हैं, थक जाते हैं, जो भी रीज़न है, बट सोने से पहले आप अपना फेस क्लीन ज़रूर कीजिए, फेस वॉश कीजिए, क्लेंज़र अप्लाई कीजिए। अगर आपके पास इन सब के लिए वक्त नहीं है, बहुत थक चुके हैं, देन आप नॉर्मली टोनर लगाकर अपने फेस को वाइप ऑफ कर लीजिए या फिर वेट वाइप्स की हेल्प से आप फेस क्लीन कर लीजिए। बट रात को सोने से पहले फेस वॉश ज़रूर कीजिए, फेस क्लीन ज़रूर कीजिए और उसके बाद अपने फेस पे मॉइस्चराइज़र या टोनर या night cream whatever you want आप वो लगाइए। नेक्स्ट सबसे बड़ी गलती होती है वो है हम अपनी स्किन टाइप को ध्यान में नहीं रखते हैं। लोगों की बातों में आ जाते हैं, यार एक्स वाई जेड क्रीम ने मुझ पे बहुत असर किया है सो तू भी ले ले, और हम ले लेते हैं। नो, आपको ऐसा नहीं करना है।
आपकी स्किन अगर ऑयली है एंड सजेशन वाली की स्किन ड्राई है तो ऑब्वियसली वो product आपके लिए बिल्कुल भी बेनिफिशियल नहीं है। इनफैक्ट वो आपको नुकसान पहुंचा सकता है। कोई भी product लेने से पहले आपको अपनी स्किन टाइप को ध्यान में रखना है कि आपकी स्किन ऑयली है, ड्राई है, नॉर्मल है, कॉम्बिनेशन है, उसके हिसाब से आपको सारे product ख़रीदने हैं, चाहे वो मेकअप हो, चाहे वो skin care product हो, चाहे वो फेस वॉश ही क्यों ना हो। नेक्स्ट जो मिस्टेक है वो हम ये करते हैं कि हम अपनी स्किन टाइप के हिसाब से तो प्रोडक्ट्स ले लेते हैं, बट फिर सोचना है यार यहाँ पे एक्ने है वो ठीक नहीं हो रहा है, यार ये पिंपल ठीक नहीं हो रहा है। अगर आप ऐसे पर्सन हैं जिनके फेस पे हमेशा एक्ने की प्रॉब्लम रहती है या हमेशा पिंपल की प्रॉब्लम रहती है, तो अपने स्किन टाइप के साथ साथ अपने प्रॉब्लम्स के हिसाब से भी आप product लीजिए। जस्ट लाइक एक्नेस के लिए विटामिन सी वाली चीज़ें लीजिए, पिंपल्स है तो टी ट्री या फिर नीम वाली चीज़ें होती है, ये फॉर एन एग्जांपल आप इस तरह से सर्च करके ले सकते हैं। एंड एवरी product अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको हर प्रॉब्लम का सल्यूशन मिल जाएगा। उसके बाद ही आप मार्केट में जाकर अपने प्रोडक्ट्स परचेज कीजिए। एट्थ मिस्टेक जो हम करते हैं और मैं भी करती हूँ कभी-कभी, वो है हम अपनी eye cream and lip balms skip कर देते हैं। सी, हमारे आईज एंड लिप्स सबसे डेलिकेट एरिया है हमारे फेस का। सो, अगर आप आई क्रीम स्किप कर देते हैं, अगर आप ट्वेंटी प्लस हैं एंड आई क्रीम नहीं लगाते हैं, देन आप लगाना शुरू कर दीजिए, और लगा रहे हैं तो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। एंड लिप बाम आपको डेली लगाना है, चाहे गर्मियाँ हों चाहे सर्दियाँ हों, क्योंकि गर्मियों में हम बार बार ऐसे करते हैं ना, सो इससे भी लिप्स ड्राई होती है एंड सर्दियों में तो ड्राइनेस होती ही है। इसलिए आपको हर समय अपने लिप्स को हाइड्रेटेड रखना है। अगर ज़रा सी भी ड्राइनेस हो तो आप तुरंत लिप बाम लगा लीजिए। अपने बैग में अपने साथ हैंडी रखिए lip balm. And eye cream आपको एवरी डे लगाना है, दिन में एक बार लगाइए या दो बार लगाइए, बट लगाइए ज़रूर। नाइन्थ मिस्टेक्स जो होती है वो है सनस्क्रीन को स्किप करना। बहुत से ऐसे लोग हैं, आई गेस 80% लोग होंगे जो सनस्क्रीन को अपने रूटीन में शामिल नहीं करते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि सनस्क्रीन हम तभी लगाएंगे जब हम धूप में बाहर जाएंगे। नो डियर, अभी हम फ़ोन्स यूज़ करते हैं, लैपटॉप्स यूज़ करते हैं, जिनसे काफ़ी ज़्यादा अल्ट्रावायलेट किरणें निकलती हैं। आजकल घरों में extra ordinary sorry extra ordinary lights use किए जाते हैं, उनसे भी काफ़ी हीट आता है, काफ़ी रेज निकलती हैं जो हमारे स्किन के लिए हार्मफुल होते हैं। सो, um, अगर आप सनस्क्रीन लगाते हैं तो आपको इन रेस से आ, कोई नुकसान नहीं होता है। साथ ही साथ एजिंग इफ़ेक्ट आपकी बहुत कम हो जाती है, फाइन लाइंस नहीं आएंगे जल्दी, आपको जल्दी एजिंग की प्रॉब्लम नहीं होगी, जल्दी डार्कनेस नहीं होगी, जल्दी पिगमेंटेशन नहीं होगी एंड स्किन कैंसर जैसी चीज़ों से भी आप बचे रहेंगे अगर आप सनस्क्रीन लगा लेते हैं तो। यस, अगर आप बाहर जा रहे हैं तो आप पूरी बॉडी में सनस्क्रीन लगा कर जाइए, बट घर पर है तब भी एटलीस्ट अपने फेस पे आप सनस्क्रीन ज़रूर लगाइए एवरी डे, डे टाइम पे। टेंथ मिस्टेक है, हम सिर्फ क्लींजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग कर लेते हैं और सोचते हैं कि स्क्रब करने की ज़रूरत नहीं है, कोई ब्लैक हेड्स तो है नहीं तो स्क्रब क्यों करना है, कोई फेस मास्क लगाने की ज़रूरत नहीं है, मेरा फेस तो बहुत अच्छा है। नो डियर, फेस आपका कितना भी अच्छा हो वो ऑल टाइम अच्छा नहीं रहेगा अगर आप उसे मेंटेन करके नहीं रखेंगे तो। सो, आपको सनस्क्रीन भी लगाना है, स्क्रब भी करना है एंड फेस मास्क भी लगाना है। स्क्रब आप अपनी स्किन टाइप के हिसाब से आप चूज़ कर सकते हैं कि हफ्ते में कितने बार करना है एंड फेस मास्क भी आप उसी हिसाब से चूज़ कीजिए। ये बात मैं फिर से बोलूँगी कि हर product आपकी स्किन टाइप एंड स्किन के प्रॉब्लम के हिसाब से होना चाहिए। अगर आपकी स्किन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, जस्ट लाइक कोई एक्ने नहीं है, कोई मार्क नहीं है, कोई स्पॉट्स नहीं है, कोई पिंपल्स नहीं है, देन आप normal face pack, face scrubs use कर सकते हैं। बट अगर हैं तो आप उसके अकॉर्डिंगली अपने प्रोडक्ट्स चूज़ कीजिए। Next and the last mistake is, हम फेशियल सेरम या फेशियल ऑयल नहीं यूज़ करते हैं अपने फेस पे। सी, अगर आप 25 की हैं या उससे ऊपर हैं देन आप अपने skin care में फेशियल सेरम ज़रूर शामिल कीजिए। एंड uh, अगर आप सेरम यूज़ नहीं करना चाहते हैं, आपको कॉस्टली पड़ रहा है, देन आप फेशियल ऑयल यूज़ कीजिए। ये जो चीज़ें होती है ये हमारे स्किन की डेवलपमेंट को बूस्ट करते हैं, स्किन डेवलपमेंट क्वालिटी को इम्प्रूव करते हैं। एज के साथ साथ हमारी स्किन की जो सेल्फ डेवलपिंग पावर होती है ना, खुद को, आ, खुद को मेंटेन करने की जो पावर होती है ना स्किन की, वो धीरे धीरे कम होती जाती है। सो हमें एक्सटर्नल चीज़ें लेनी पड़ती है उसके लिए। सो ये ज़रूरी है कि आप फेस सीरम या फिर फेशियल ऑयल अपने फेस पे यूज़ कीजिए। अगर आप ऑयल यूज़ कर रहे हैं देन आप नाइट टाइम में as a night cream use कर सकते हैं। अगर आप फेशियल सेरम यूज़ कर रहे हैं तो आप दोनों टाइम यूज़ कर सकते हैं। So facial oil versus facial serum पे मैंने ऑलरेडी एक पोस्ट बनाया है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उनकी लिंक दी हुई है, आप वहाँ से देख सकते हैं। सो, ये थे कुछ मिस्टेक्स जो हमें अवॉइड करनी चाहिए एंड अगर आप ये मिस्टेक्स कर रहे हैं तो आप अभी से इन्हें ठीक करना शुरू कर दीजिए। सो, आज का ये मेरा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you so much guys, thank you so much for watching.